नमस्कार स्टूडेंट, मैं NDA Guru Alok P Jasola आपका फिर से स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे कि SF अपने हथियारों के जखीरे में कौन-कौन से अत्याधुनिक छोटे हथियारों को शामिल करने जा रही है तथा इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। SF, इसे हम Special Force के नाम से भी जानते हैं या इसे हम Para SF भी कहते हैं। यह भारतीय सेना की एक ऐसी यूनिट है जो special operations करती है। अगर हम इसके लेटेस्ट special operations की बात करें तो हमें याद आता है म्यांमार का 2015 का स्पेशल ऑपरेशन। यदि आपको इसके विषय में जानकारी नहीं है तो आपको अवश्य ही याद होगा 2016 में पाकिस्तान में किया गया सर्जिकल स्ट्राइक। यह दोनों ही special operations SF special force द्वारा सफलतापूर्वक पूरे किए गए थे। SF को और मजबूत बनाने के लिए भारतीय सेना SF को अत्याधुनिक व छोटे हथियार देने जा रही है। आइए सबसे पहले बात करते हैं M K forty eight L M G S. M K forty eight L M G S एक ऐसी मशीन गन है जो special operations को ही ध्यान में रखकर बनाई गई है। यह असॉल्ट मशीन गन है, जिसका अर्थ है कि यह साइज में छोटी है तथा इसे इधर से उधर आसानी से ले जाया जा सकता है। इसमें डिटैचेबल मैगजीन होती है, यानी इसकी मैगजीन को अलग किया जा सकता है। इसे एलएमजी यानी कि लाइट वेट मशीन गन कहते हैं क्योंकि इसका वेट बहुत कम होता है। जब यह खाली होती है तो इसका वेट 8.2 केजी तथा जब यह लोडेड होती है यानी भरी हुई होती है तो इसका वेट 11.2 केजी होता है। इसकी लंबाई 39.75 इंच होती है। यह 7.62 mm की एलएमजी है और इसकी एक मैगजीन में 20 कारतूस होते हैं तथा एक बार में 10 राउंड निकलते हैं। M K forty eight L M G S बहुत ही तेज स्पीड के साथ सेमी ऑटोमेटिक और फुली ऑटोमेटिक तरीके से फायर करती है। आइए अब बात करते हैं F N score assault rifle की। एफ एन स्कॉर यानी कि F N special operation forces combat assault rifle. SCAR के दो वर्जन हैं, पहला है स्कॉर एच स्कॉर हैवी, दूसरा है स्कॉर एल स्कॉर लाइट। यह दोनों ही अत्याधुनिक ऑटोमेटिक असॉल्ट राइफल्स हैं। स्कॉर एल यानी लाइट का वजन 3 केजी और स्कॉर एच हैवी का वजन 3.72 केजी है।
यूएस army द्वारा इसका प्रयोग इराक तथा अफगानिस्तान वॉर में अत्यधिक किया गया था। इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इसे एक डायरेक्शन से दूसरे डायरेक्शन में आसानी से मोड़ा जा सकता है तथा लेफ्ट राइट बिना शरीर को घुमाए भी गोलियां चलाई जा सकती हैं। इन असॉल्ट राइफल की सहायता से point four zero M M grenade launcher द्वारा ग्रेनेड भी फायर किया जा सकता है। इसमें फोल्डेबल बट स्टॉक होता है, जिसकी वजह से यह एक कॉम्पैक्ट गन बन जाती है, जिससे इसे एयरक्राफ्ट या किसी वाहन में आसानी से बहुत ही छोटे स्थान पर रखा जा सकता है, जिसकी वजह से इसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर आसानी से ले जाया जा सकता है। अभी तक हमने बात की M K forty eight L M G S और F N score assault rifle की। अब आपको बताता हूं point five zero cal Browning heavy machine gun H M G के विषय में। Point five zero calibre Browning एक ऐसी मशीन गन है जिसको हम the mother of all machine guns कह सकते हैं। यह हथियार 6000 फीट तक अत्यधिक प्रभावी होता है तथा इसकी अधिकतम मारक क्षमता 4 माइल्स है। यह एक शक्तिशाली मशीन गन है जिससे किसी भी परिस्थिति का सामना किया जा सकता है। यह लगभग 6 फीट लंबी होती है। इसका वजन बिना ट्राइपॉड के 84 पाउंड और ट्राइपॉड के साथ 128 पाउंड होता है। यह एक मिनट में 550 राउंड फायर कर सकती है। यह एक शक्तिशाली हथियार है जो किसी भी युद्ध के मैदान में दूसरी सेना या विद्रोही दल पर हावी हो सकता है। Point five zero calibre Browning automatic machine gun है। इस मशीन गन को हेलीकॉप्टर या जमीन पर या किसी वाहन पर एंटी एयरक्राफ्ट या एंटी पर्सनल वेपन के रूप में भी लगाया जा सकता है। आइए अब आपको जानकारी देता हूं स्नाइपर राइफल्स के विषय में। स्टूडेंट्स, आप में से लगभग सभी ने फिल्मों में देखा होगा कि एक आदमी दूरबीन वाली राइफल के द्वारा बहुत दूर स्थित एक निशाने पर निशाना लगाता है। क्या आप जानते हैं कि इन राइफल्स को क्या कहते हैं? इस तरीके की राइफल्स को स्नाइपर राइफल्स कहते हैं तथा special forces जो स्नाइपर राइफल यूज करेंगी वह है विश्व की number one M one zero seven A one sniper rifle.
स्नाइपर राइफल के द्वारा सैनिक लंबी दूरी से अपने लक्ष्य को भेद सकते हैं। एम एक सौ सात A one sniper rifle anti material gun है। एंटी मटेरियल गन वह गन होती है जिनके द्वारा कंक्रीट से तैयार की गई मजबूत दीवार या इमारत को बिना किसी धमाके के नष्ट किया जा सकता है। एम वन जीरो सेवन वर्ल्ड की सबसे best anti material sniper gun है। इस स्नाइपर राइफल में पॉइंट फाइव जीरो बी एम जी की बुलेट का प्रयोग होता है। इस राइफल का वेट 13 किलोग्राम तथा इसके बैरल की लंबाई 29 इंच होती है। M one zero seven A one द्वारा army के स्नाइपर 1500 से 2000 मीटर की दूरी पर निशाना लगाकर अपने लक्ष्य को भेद सकते हैं। इसके द्वारा किसी स्थान पर खड़े विमान यानी पार्क किए गए विमान, कम्युनिकेशन के टारगेट, कंप्यूटर इंटेलिजेंस साइट्स, वह जगह जहां रडार लगी हो, तेल के भंडार, गोला बारूद के डिपो, इसके साथ ही साथ लाइट आर्म व्हीकल एल जिन्हें हल्के बख्तरबंद वाहन भी कहते हैं, को 2000 मीटर की दूरी से उड़ाया जा सकता है। स्टूडेंट्स, इन हथियारों के आने से Special Force की मारक क्षमता में अत्यधिक वृद्धि होगी। स्टूडेंट्स, तो यह थी जानकारी कि SF अपने हथियारों के जखीरे में कौन-कौन से अत्याधुनिक छोटे हथियारों को शामिल करने जा रही है तथा इनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। यदि आप मुझसे इससे संबंधित कोई भी प्रश्न पूछना चाहते हैं तो Sai Defence Academy की website W W W dot Sai defence dot com में जाकर पूछ सकते हैं, जिसका लिंक मैंने नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।